मारवाडी सिवा समिती की तत्वाधान में रवीवार को सिविल लाइन इस्तित एक मेरेज हाल में स्तोलमो वैवाहिक परीचे सम्मिलन आयो जित हुआ परिचे सम्मेलन का मुख उद्देश मारवाडी समाज के युवां और युवितियों के विवा में हो रही देरी को देखती हुए किया गया सम्मेलन में मारवाडी समाज की विवा, योग, युवक और युवितियों के वायो डाटा कलेट कर विवा को साकुशल संपन कराने पर चर्चा किया गया परीचा सम्मेलन में करिकरम अध्यज नगर विधायक डॉक्टर राधा मुहंदास अगरवाल अतिथी कृष्ण कुमार तुलसियान, परमुक समाज से भी अतुल सर राफ, गौरी शंकर सर रावलगी, शीव शंकर शापाडिया, जयोती गोयल, विनोत केडिया, सहित मारवाडी समाज के अनिपरतश्चित लोग मौजूद रहे इस समाज में गौरवाडी समाज के पूर सचिव अजय कुमार पोद्दार और अखिल भारती वैश महा सम्मेलन के कारिकारणी परदेश अद्यज भगीरती पच्छिरी वाला ने कहा करके हुए आपके से मांधर्शन यो मांधर्श आशिवान के आकांची है इस सब्सक्राइब बहुत बड़ा निभा रहे हैं यह असान काम निवाजी अरवाड सदन में मौजूद है चार जन्मीन दोजा चार को यहां पर हुआ था और उसके बाद अधरी की मौजूद है जो दूसरे में बड़ाई पर्चे से नहीं है अशूर कमानी परिजा चाजाजी की दो बार किये हुए बर चाजाजी पुर्णा इक बड़ा पड़ो है कोकि मार्माधी सेवासंती का च अधर से अभाल है और संफुष बड़ा चीजा आचुके हैं तो पुर्ण बड़ा चीजा परिजा जाए बड़ा के लिए का चार्टाएं किसे भी जरूर होते हैं बिदो बड़ा ने कहा है परिजह सेमें अभी, घरी, इदाबाद, नांपूर और उसके बाद में गौनफूर बड़ा होने चाज़ा है सफाता बहुत देवाई इससे दोड़ा नहीं है इसमें भी दोड़ा नहीं है कि अपने हां लड़के की संख्या धिरे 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 33 और 77 का देशियों आ गया है, अगे बाद सुराओं, मेरे सुल्तान को लेकाली करम गया था, जैसे ही मैं सो उत्रा, कम से कुछ साथ बाइड़ेटा मेरे लड़कों वालों ने मुझे दिये, लड़की वाला कोई दिनीन दिया, कि बाइड़ेटा मेरी पज्ची का भी है, इसक मेरे को कहने कि बाइड़े हुई है, जड़ा साथ कुछ बात करनी है, और ये किनारे ले आकर मुझे कहने लगया, कि बाइड़ जब बच्चा पहता हुआ था, तो मैंने ठादी भी बजाई थी, मिठाईयां लिबाती थी, अज 25 सान का बेटा हो गया है, और राजसादी नह हो गई, आंसों आगे उसके भी मेरे, हकीकत यह है कि इस समय लड़कियों की साथित होने की बज़े से हमारे बच्चों की साथियां नहीं हो गई, क्या करना थे है, इस पर छिंटा का विसा है, मैंने परीचे संभिलें के अलावा, अब अगरवाल जबाई परीचे गोर्ष् हकीकत है कि बाई डेटा आए, वोई भी हमारे पास समयता नहीं आता है कि हमने समन्द इस समय इन से समन्द हो गया है, जिसकी जानगारी हमको नदे मिलने से हमें प्रिकत हो रही है, ये पिछला पंगरा प्रिके से मिले लोगार, उसमें कम चे कम 50-60% जिसके हो चुके है, अ आपको समझ जाता है कि वागई प्रिके समन्द से कितने फायते हैं, वोगरी है, वोगरी है, इनके मार्धियम से इनको जानकाली है, साथियां होने के बाद बहुत से लूँद बताने ही नहीं आता है, तो अभी तो अगर आप मेहनद करते हैं तो 422 के और कंपर करना चाहें अब आपकिस योग दाउल करके हैं आशके योगे में आपके बावगाटर, छाड़ी ने राटर पात रहते हैं, दाक्टरों के लिव द्रात भुनाका है, समाज के पढ़े कि वद्र के बाच अपके पढ़े conseatte में रहतına है, वोगरी हो आते तो उस बात को कहते हैं, कि समाज का जो गढ़ी बहत होता है, जो कम्झूर बहत होता है, हालनकि अपने समाज में तुछ गढ़ी और कम्झूर नहीं होता, हमाद हम हाती भी मरेगा तो भी स्वाल राखता होगा, लेकिन बावजूर दिसके कुछ लोग ऐसे होते हैं, गलत पराव तो कहिए, मैंगे तो अगरवाल ब्यवाइक परिचे समेलन पूरी यूपी के अंतर हो रहा है जिसके संदर में आज 16 परिचे समेलन गोरकूर में मारवाडी सेवा समिति द्वारा किया जा रहा है जिसका लाव एक छट के नीचे अगरवन्धों को बहुत बड़ा लाव हो जाता है डाक्टर को डाक्टर लड़की मिल जाती है इंजिनियर को इंजिनियर लड़की मिल जाती है एशिक्सित अगर लड़का है तो एशिक्सित लड़की मिल जाती है अगर कोई विकलांग पढ़ना नहीं पढ़ता है इस संदर्म में हम लोग मारवाड़ी स्यवासमिती गोरपूर चारों तरफ दोड़ करके रिष्टे अधोड़ दोड़ करके हम लोगरवाते हैं जिसका फायदा समाज को मिलना है धन्यवाद मैं अजेक उमार पुद्दार मारवाड़ी स्यवासमित पूरु सची हुँ ये जो कारिकम आज संपादित हो रहा है मारवाड़ी वैवावारिवासमित पूर्पूर के द्वारा 16 वैवाथ संपद हो रहा है इसमें बहुत सारीrawn speakers आए है और इसका जो मुख्य उद्देश है उस उद्देश ये है कि आज मभाड़ी समाज बहुत समपन्ध समाज माना जाता है बहुत प्रतिष्टि समाज माना जाता है लेकिन बहुत सारे लोग अपनी व्यस्थता कें अपने बच्चों के शादियों को ढूर पाने में, शादियों को सही तरीके संपन करा पाने में असमर्थ महसूस करते हैं हम लोगे एक मंच बनाया है जिसमें पूरे पुरवांचर, बिहार, आसपास यहां ते कि नैपाल के भी काफी चेत्रों को कवर किया है यहां के पच्चों के लड़के और लड़कियों का बायोडाटा में कटा करते हैं इवन उसमें अगर कोई तमाग शुदा लड़के लड़की हैं उनका भी बायोडाटा लेते हैं और एक इसमारिकान उसको छाप देते हैं इसे पूरे आसपास के लोगों को बायडाटा मिल जाता है एक दूसरे से परिचे करके लोग यह ले लेते हैं इसी कारिक्यम के तहर जो लड़के आते हैं जो लड़की आती हैं उनको मंच पर बुला करके उनका परिचे कराते हैं और समाज से आई हुए लड़के लड़कियो रही हैं उससे हम समाज को स्वेस्ट बना सकें इस प्रकार से हमारा स्वह वैवाही कारिकम आज यहां गोकुल अतिदिवामन गोरकुर के प्रांग्ण पे संबाधित हो रहा है बहुत सुंदर कारिकम है और जोन भी इस कारिकम से जूनेंगे उनको बहुत-बहुत-बहुत ला बादू